तो इस प्रकार द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति, ब्रिटिश एम्पायर की लगातार कमज़ोर होती आर्थिक स्थिति और भारत के लिए एक माहौल बनता आज़ादी का समय था, जिसके लिए ब्रिटिश संसद द्वारा लॉर्ड लॉरेंस की अध्यक्षता में एक समिति गठन की गई कि वो समिति ये देखेगी कि भारत की स्थिति कैसी है, भारत को आज़ादी कब दिया जाए और भारत का संविधान का निर्माण। जैसे हमने पूर्व भी चर्चा किया था कि जब देश आज़ाद हुआ तो देश के पास अपनी एक निश्चित भूभाग था, जनसंख्या थी। अब जरूरत थी सरकार और संप्रभुता। संप्रभुता जो कि संविधान में निहित होती है। तो इसके लिए दो आधार माने गए कि भारत के संविधान को कैसे बनाया जाए। तो इसमें था कि 1935 का भारत शासन अधिनियम, जिसके आधार पर प्रांतीय सरकारों का गठन किया गया था, इसके आधार पर जो है, जो सदस्य हैं वो सरकार चयन में सहभागी बने। दूसरा वयस्क मताधिकार, कि वयस्क मताधिकार आपको ये जानकर आश्चर्य हो गया होगा कि अभी जो वयस्क मताधिकार है वो 18 वर्ष है, लेकिन ये 89 राजीव गांधी की सरकार के पहले तक जो है भारत में वयस्क मताधिकार की उम्र 21 थी। जब राजीव गांधी सरकार आई तो उन्होंने तीन वर्ष कम किया और 89 से हमें हमारे देश के युवाओं को लिए वयस्क मताधिकार की उम्र जो है 18 वर्ष की गई। तो इस प्रकार से वयस्क मताधिकार की व्यवस्था की गई। तो सबसे आसान था कि वयस्क मताधिकार को स्वीकारते हुए पूरे देश में लगभग 10 लाख की आबादी में 10 लाख की आबादी में एक प्रतिनिधि का चयन किया गया जो संविधान सभा का सदस्य होगा। तो इस प्रकार से जो लगभग दो सौ बयानवे जो प्रांत थे, ध्यान रखेंगे इस समय तक भारत का विभाजन नहीं हुआ था जब ये प्रक्रिया प्रारंभ हुई तो। तो दो सौ बयानवे जो प्रांत थे वहां से प्रति 10 लाख में एक सदस्य जो है चुन कर गया।
पूरे भारत, अखंड भारत जो हम बात कर रहे हैं, जिसमें पाकिस्तान, बांग्लादेश और आज का भारत, इन सबको मिला के इसमें तिरानवे रियासतें थी जहां राजाओं का शासन था। उनसे कहा गया कि आप भी अपने प्रतिनिधि भेजिए, तो प्रत्येक रियासत से एक एक प्रतिनिधि गए। उसके बाद उस समय ब्रिटिश व्यवस्था के तहत उन्होंने चार प्रांतों का निर्माण किया था। उन चार प्रांतों से एक एक प्रतिनिधि भेजा गया, जिसमें दिल्ली, अजमेर, कुर्ग, बलूचिस्तान, ये कुर्ग बलूचिस्तान जो है अभी पाकिस्तान के हिस्से में है, और दिल्ली, दिल्ली की राज, भारत की राजधानी, अजमेर जो कि राजस्थान में है, ये संभाग थे। इन संभागों से एक एक प्रतिनिधि का चयन किया गया। इस प्रकार से कुल तीन सौ नवासी, थ्री एट्टी नाइन सदस्य जो है भारतीय संविधान सभा के मेंबर बने। इस प्रकार से प्रक्रिया जो है आगे प्रारंभ हुई। 9 दिसंबर 1946, तिथि को ध्यान रखेंगे, 9 दिसंबर 1946 अर्थात आज़ादी के पहले, है ना, आज़ादी मिली भारत को 15 अगस्त 1947 और उसके 8 महीने पहले ही 9 दिसंबर 1946 को इस भारतीय संविधान की पहली बैठक आहूत की जाती है। इस पहली बैठक में जो वरिष्ठ सदस्य थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, उनको अस्थायी अध्यक्ष नियुक्त किया गया। एक प्रकार से उनको प्रोटेम बनाया गया डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को। उन्होंने संविधान सभा के सभी सदस्यों का परिचय रखा, उनको शपथ दिलाई गई और उसके बाद दो दिन बाद 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा को स्थायी अध्यक्ष मिला डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के रूप में। ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद वही हैं जो आज़ादी के बाद देश के पहले राष्ट्रपति बने। इस प्रकार से भारत के संविधान की निर्माण की जो प्रक्रिया है वो प्रारंभ हुई। इस बैठक में कुछ समितियों का निर्माण किया गया, जिसमें संघ संविधान समिति, तो विभिन्न समितियों का निर्माण किया गया, जिसमें संघ संविधान समिति अर्थात संघ मतलब भारत सरकार के पास क्या-क्या ताकतें होंगी, क्या-क्या कानून उनके आधार पर होगा, कौन-कौन से विभाग उनके हाथ में होंगे। जैसे कि भारत का देखा जाए तो पूरा संचालन तो राष्ट्रीय स्तर पर ही होता है, प्रांतों को या राज्यों को राज्यों का संचालन की शक्ति दी गई है। तो लेकिन दोनों में शक्तियों का विभाजन किया गया है। तो इस प्रकार से केंद्र के लिए संविधान बनाया गया, उसके लिए अलग समिति हुई। प्रांतीय संविधान समिति के लिए अलग व्यवस्था की गई, जिसमें अलग-अलग प्रांतों के लिए उन प्रांतों को क्या-क्या अधिकार मिलने चाहिए, किन-किन विषयों में प्रांत जो है कानून बनाएगा, उनकी सरकारें कैसी होगी, सदन की व्यवस्था कैसी होगी। जैसे हमने देखा है कि प्रांतों में भी द्विसदनीय व्यवस्था है, किन्हीं किन्हीं राज्यों में दो सदन हैं, जिनको हम विधानसभा, विधान परिषद के रूप में जानते हैं, है ना। तो इस प्रकार से प्रांतों के लिए अलग व्यवस्था की गई। इसी प्रकार से अल्पसंख्यक और मूल अधिकार समिति, अल्पसंख्यक भारत में हिंदुओं को छोड़ के बाकी जो भी धर्म आप देखते हैं, चाहे वो बौद्ध हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, पारसी हो, वो सब अल्पसंख्यक में आते हैं। तो इनके हितों के भी संरक्षण के लिए कुछ विशेष कार्य किए जाने की आवश्यकता थी। फिर पूरे देश के लोगों को उनके विकास के लिए मूल अधिकार दिए गए हैं, जिसका हम आगे चर्चा करेंगे। तो अल्पसंख्यक और मूल अधिकारों के लिए एक समिति का गठन किया गया। फिर एक झंडा समिति भी था। झंडा समिति कि भाई पूरे देश का राष्ट्रीय एक झंडा, जैसे हम देखते हैं तिरंगा, जिसे हमने स्वीकार किया, जिसमें तीन रंग है और उस तीन रंग के बीच में जो है अशोक चक्र है। तीनों रंगों का अपना अलग-अलग महत्व है। अशोक चक्र हमें 24 घंटे सजग रहने की प्रेरणा देता है, 24 घंटे हम कर्तव्यनिष्ठ रहें, देश के प्रति समर्पित रहें। इन उद्देश्यों के साथ एक झंडा समिति भी बनाया गया। साथ ही संविधान निर्माण का उद्देश्य, प्रत्येक कार्य को करने का अपना एक उद्देश्य होता है। तो भाई संविधान सभा क्या कर रहा है? तो संविधान सभा के उद्देश्य आगे हम देखेंगे कि संविधान सभा का प्रस्तावना में जो बातें कही गई है वही चीज़ें संविधान सभा का उद्देश्य बताता है। और ये सारी चीज़ें हो ही रही थी, लेकिन दूसरी ओर राजनीतिक घटनाक्रम बदलते हुए भारत की बंटवारे की स्थिति निर्मित हो चुकी थी और फरवरी 1947 के आते आते देश का विभाजन हुआ। जब देश का विभाजन हुआ तो हम देखते हैं कि इसमें जो है आज का जो पाकिस्तान और बांग्लादेश, इनको दोनों को मिलाकर एक पाकिस्तान का गठन किया गया, शेष जो है भारत के हिस्से में आया। इस प्रकार से भारत का विभाजन हुआ। अब चूंकि भारत का विभाजन हुआ तो इसका प्रभाव भारतीय संविधान समिति पर भी पड़ना तय था। तो इस प्रकार से जो पैंसठ सदस्य थे संविधान सभा के, वो पाकिस्तान के हिस्से में चले गए और शेष बचे 224 सदस्य जो है भारतीय संविधान समिति के सदस्य बने। इस प्रकार से भारत के संविधान के निर्माण में इन दो तीन सौ चौबीस सदस्यों का महत्वपूर्ण योगदान रहा। भारत पाक बंटवारे के साथ सदस्यों का तो बंटवारा हुआ, लेकिन भारत की संविधान की जो प्रक्रिया है वो निरंतर जो है आगे बढ़ती गई। 17 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रांतीय, जो उस समय तात्कालिक प्रांतीय और केंद्रीय विधानमंडल थे, उनसे संविधान निर्माण के लिए सुझाव आमंत्रित किए गए। अल्पसंख्यक और मौलिक अधिकारों को लेकर जनता से सुझाव आमंत्रित किए गए। जो प्राप्त सुझाव थे उनको समाचार पत्रों में प्रकाशित किया जाने लगा ताकि आम जनता देश के लिए जो संविधान बन रहा है उसका अध्ययन करे और उसको मैं अपने भी सुझाव दे सके। प्रत्येक अनुच्छेद, आगे हम देखेंगे कि भारत के संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद जो है रखे गए थे। प्रत्येक अनुच्छेद पर कई दिनों तक, कई घंटों तक लंबी चर्चाएं होती थी। संविधान सभा के जो विद्वत जन थे, जो बड़े-बड़े ज्ञानी लोग थे, अलग-अलग क्षेत्रों के महारथी हैं, वो उन विषयों पर समग्रता से चर्चा करते थे, अपनी बातों को रखते थे ताकि एक सुंदर सुदृढ़ संविधान देश के लिए बनाया जा सके। जब देश को आज़ादी मिली उन्नीस सौ सैंतालीस को, तो 14 अगस्त से लेकर 30 अगस्त तक संविधान सभा का विशेष सत्र आयोजित किया गया था। लगातार सत्रों में देश की आज़ादी और संविधान सभा को लेकर चर्चाएं होती थी। 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को बाबा साहब भीमराव अंबेडकर, जो उस समय के जाने माने कानूनी विशेषज्ञ थे, उनके नेतृत्व में प्रारूप समिति बनाया गया, अर्थात डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को प्रारूप समिति का अध्यक्ष बनाया गया। संविधान निर्माण में प्रारूप समिति का महत्वपूर्ण योगदान है, क्योंकि ड्राफ्टिंग की जिम्मेदारी जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के कंधों में थी।
उस समय जो देश की तात्कालिक स्थिति थी कि देश का बंटवारा हुआ था। बंटवारे के समय अंग्रेजों ने जो कुछ शर्तें रखी रियासतों को लेके, वो हमारे लिए बड़ा ही कष्टदायक रहा। उन्होंने तीन शर्तें रखी। जो रियासतें हैं, या तो वो पाकिस्तान में मिल जाए, या तो वो भारत में मिले, या तो स्वतंत्र रहे। इन परिस्थितियों में कश्मीर को लेके भारत पाकिस्तान के बीच जो विवाद की स्थिति बनी, उन समय के जो कश्मीर के शासक थे, राजा हरिचंद हरिसिंह, वो जो है भारत में न ही पाकिस्तान में विलय के लिए तैयार हुए, वो अपने आप को स्वतंत्र रखे। लेकिन पाकिस्तान की जो गिद्ध नज़र थी वो कश्मीर पर थी। वो कैसे भी करके कश्मीर को पाकिस्तान में विलय चाहते थे। भारत भी नहीं चाहता था कि कश्मीर जो है पाकिस्तान में शामिल हो। कश्मीर के जो राजा थे वो भी चाहते थे कि परिस्थितियाँ जब निर्मित हुई तो वो भारत में विलय के लिए तैयार हो गए। तो इस प्रकार से वो जो बंटवारा का समय, फिर कश्मीर को लेके जो परिस्थितियाँ बनी कि देश के अलग अलग कोनों में धर्म के आधार पर जो है संप्रदाय सांप्रदायिक दंगे हुए, आगजनी हुई, हिंसा हुई, तो इस स्थिति में भारत का सीमा रेखा का निर्धारण किया गया और उस सीमा रेखा के निर्धारण के चलते जो है देश के विभिन्न हिस्सों में हमें अनेक प्रकार की घटनाएँ देखने को मिल रही थी। इन सबके बावजूद देश के संविधान का निर्माण की जो प्रक्रिया ही वो निरंतर आगे बढ़ते जा रही थी। दुनिया के अलग अलग साठ देशों के, आप समझ सकते हैं कि उस परिस्थिति में दुनिया के अलग अलग देशों में जाकर उनके संविधानों का अध्ययन करना, आगे हम उस पर चर्चा करेंगे जब संविधान के स्रोतों की बात होगी तो हमने अमेरिका, इंग्लैंड, जापान, फ्रांस, बहुत सारे ऐसे देशों का हमने अध्ययन किया, वहाँ के संविधानों को जाके हमने पढ़ा, देखा और जो बातें हमें अच्छी लगी, एक भारत जैसे लोकतांत्रिक देश, धर्मनिरपेक्ष, जहाँ अनेक धर्म, समुदाय, समाज, भाषा के लोग रहते हैं, ऐसे देश के संविधान के निर्माण में जो बातें हमें अच्छी लगी, इन साठ देशों के संविधानों का अध्ययन करते हुए उनका हमने समावेश भारत के संविधान में किया। 25 फरवरी 1948 को एक प्रारूप तैयार हुआ कि भारत का संविधान कैसे होगा। उस प्रारूप को विभिन्न समाचार पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से प्रकाशित किया गया ताकि आम जन उसको पढ़ सके और अपने सुझाव संविधान सभा को भेज सके। जो सुझाव संविधान सभा के समक्ष प्रस्तुत होते थे, उन सुझाव को विशेष समिति के द्वारा उस पर अध्ययन किया जाता था और अध्ययन के आधार पर अगर लगता था कि कहीं कोई परिवर्तन होता है तो उसको परिवर्तित कर से करके पुनः प्रकाशित किया जाता था कि आम जनता देश के संविधान के में सहभागी बने, क्योंकि यह संविधान जो बन रहा था वो लोगों के लिए था और इसमें जनता की भागीदारी जरूरी थी, क्योंकि जनता ही उस कानून को मानेगा, उस कानून के आधार पर अपने जीवन का निर्धारण करेगा, आगे बढ़ेगा। तो संविधान सभा का मानना था कि अधिक से अधिक लोगों का सुझाव इस संविधान में प्राप्त हो और एक सुदृढ़ संविधान का निर्माण जो है संविधान सभा कर सके। तो जनता से जो प्राप्त सुझाव होते थे संविधान को लेकर, उसको उप समिति जो है उस पर चर्चा करती थी और आगे यह प्रक्रिया निरंतर चलती रही। इस प्रकार से 29 अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की अध्यक्षता में संविधान गृह में जो है बैठक आहूत की गई, जहां सरदार वल्लभ भाई पटेल जो देश के पहले गृह मंत्री बने, जिनको रियासतों के विलीनीकरण की एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दी गई थी, उन्होंने जो है एक प्रतिवेदन प्रस्तुत किया गया कि अल्पसंख्यकों और मौलिक अधिकारों को लेकर अपना प्रतिवेदन प्रस्तुत किया। जीवन के मूलभूत आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए भारत के नागरिकों को कुछ महत्वपूर्ण अधिकार जो है दिए गए थे, जिसमें या उन अधिकारों का हनन होने पर सीधे न्यायालय के शरण में एक आम नागरिक जा सकता था। कहने का तात्पर्य यह है कि हमको जो मूलभूत अधिकारें प्राप्त हैं, अगर किसी के द्वारा उन अधिकारों का हनन होता है तो हम सीधे न्यायालय में जा सकते हैं। मतलब हम न्यायालय के शरण में प्रस्तुत होकर हम अपना फरियाद रख सकते हैं कि इस माध्यम से मेरे अधिकारों का हनन हुआ है। और इस पर एक लंबी चर्चा हुई। चर्चा में बहुत सारे प्रतिभागी भाग लिए जो सदस्य थे संविधान सभा के।
जब हम संविधान में प्राप्त अधिकारों की बातें कहते हैं तो एक महत्वपूर्ण अधिकार है अस्पृश्यता का अंत। अस्पृश्यता का अंत अर्थात जो जातिगत दुर्भावना है, भेदभाव है, उसका अंत कैसे हो। इस पर रंजन सिंह ठाकुर जो संविधान सभा के सदस्य थे, उन्होंने अस्पृश्यता के अंत पर बल देते हुए कहा कि यह एक जघन्य अपराध है, मानव के अधिकारों का हनन है, इसका अंत होना जरूरी है। जब तक समाज में जाति, धर्म और विभिन्न प्रकारों के भेदभाव देखने को मिलेगा, समाज का पीड़ित व्यक्ति, समाज का कमजोर व्यक्ति जो है विकास नहीं कर पाएगा। इसी प्रकार से एस सी बनर्जी ने कुछ बातें कही। उनका कहना था कि सिर्फ दलित के घर में जाकर पानी पीने या भोजन करने से या दलितों के मंदिर प्रवेश से या अंतरजातीय विवाह से मात्र अस्पृश्यता का अंत नहीं हो सकता। इसके लिए और कठोर निर्णय या कार्य करने की आवश्यकता है। इसी प्रकार से रोहिणी प्रसाद ने कहा कि इसके लिए अधिक से अधिक कठोर कानून बनाया जाए ताकि जो व्यक्ति किसी भी प्रकार का मनुष्य और मनुष्य के बीच में भेदभाव करता है उनको रोका जा सके। के एम मुंशी ने अपने विचार व्यक्त करते हुए कहा कि जन्म, स्थान, लिंग या जाति के आधार पर किसी भी प्रकार का भेदभाव बर्दाश्त नहीं किया जाना चाहिए, एक जघन्य अपराध की श्रेणी में रखा जाना चाहिए। देखिए, इस विषय पर अत्यधिक लंबी चर्चा होने का और विभिन्न विद्वानों द्वारा मत रखने का कारण ये था कि उस समय तात्कालिक जो परिस्थिति थी आज़ादी के समय की, जो भारत की जो व्यवस्था थी, सामाजिक व्यवस्था, और समाज में विभिन्न जाति में लोग बटे हुए थे और इन जातियों के बीच ऊंच नीच की एक गहरी खाई थी। उस गहरी खाई को पाटने के लिए ही अस्पृश्यता का अंत जो है आवश्यक था, जिसो, जिसको संविधान में रखा गया ताकि समाज का प्रत्येक व्यक्ति अपने अधिकारों का प्रयोग करते हुए बिना किसी भेदभाव के जो है अपने जो भी अधिकार हैं उसे प्राप्त कर सके। आखिर में जो है पटेल ने, पटेल साहब जिन्होंने इस प्रतिवेदन को रखा था, उन्होंने अपनी बातों को रखते हुए कहा कि हम इस निष्कर्ष पे पहुँचते हैं कि अस्पृश्यता छुआछूत पर जो भी कानून बनेगा वो कानून केंद्रीय विधानमंडल बनाएगी, ना कि प्रांतीय। क्यों? क्योंकि अलग-अलग प्रांतों में अलग-अलग प्रकार की सामाजिक और जातिक जातीय संरचना हमको देखने को मिलती है, लेकिन केंद्र उस सबके लिए एक समान होता है। तो आगे चलकर इस पर एक सर्वसम्मति से निर्णय हुआ कि अस्पृश्यता या छुआछूत पर जो भी कानून बनेगा वो जो है केंद्र सरकार बनाएगी, केंद्रीय विधानमंडल बनाएगी। इस प्रकार से 26 अक्टूबर 1948 को जो है प्रारूप जो है भारत के संविधान का बनकर तैयार हुआ, जिसमें हम देखते हैं कि 1935 भारत शासन अधिनियम की अधिकांश बातों को लिया गया था, जिसके माध्यम से देश में शासन का संचालन किया जा रहा था। इस प्रकार से 4 नवंबर 1948 को अंबेडकर द्वारा प्रारूप जो है संविधान सभा में प्रस्तुत किया जाता है कि भारत का संविधान कैसा होगा, किन किन बातों का समावेश होगा। इन चीज़ों को लेते हुए भारत के संविधान का प्रारूप बनकर तैयार हुआ। और हमने पहले भी चर्चा किया कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब इस प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, उन्होंने प्रारूप को जो है संविधान सभा में प्रस्तुत किया। भारतीय संविधान में 1935 भारत शासन अधिनियम के अधिकांश भागों को लिया गया था। इसके पीछे कारण ये था कि 1935 भारत शासन अधिनियम जब अंग्रेजों के द्वारा लागू किया गया था तो उन कानूनों से, उन नियमों से हम थोड़ा सा परिचित हो चुके थे और उनको व्यवहारिक रूप से समझने का प्रयास हम कर चुके थे। इसी प्रकार से जब 1935 का भारत शासन अधिनियम आया तो एक प्रकार से अंग्रेजों ने हमारी जो वहाँ की भारत की जो स्थिति थी, जो एक तात्कालिक परिस्थितियाँ थी, सामाजिक संरचना थी, उनको ध्यान में रखकर उन्होंने बनाया था। तो इस प्रकार से भारत के संविधान में 1935 भारत शासन अधिनियम के अधिकांश भागों को लिया गया। इसके बाद 8 जनवरी उन्नीस सौ उनचास तक भारतीय संविधान के सड़सठ अनुच्छेदों पर चर्चा हुई, जिसे हम प्रथम वाचन कहते हैं। ध्यान रखना है कि संविधान जब निर्माण हुआ तो एक एक शब्दों पर एक एक चीजों पर ध्यान से लंबी लंबी चर्चाएँ हुई कि उन शब्दों को लिया जाना है, उन नियमों को रखना है कि नहीं रखना है। ऐसा नहीं कि किसी ने कहा और हमने रख लिया। उसके भविष्य के दूरगामी परिणाम को ध्यान में रखा गया, उसके क्या नकारात्मक सकारात्मक पक्ष है उसको ध्यान में रखते हुए एक एक शब्दों को बारीकी से अध्ययन कर उसको भारत के संविधान में जोड़ा गया। इसी तरीके से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक लगभग तीन सौ छियासी अनुच्छेदों पर चर्चा हो चुकी थी, जिसे हम द्वितीय वाचन के नाम से जानते हैं। इस प्रकार भारत के संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, आठ अनुसूचियां और 22 भागों को मिलाकर एक बृहत भारत का संविधान का निर्माण किया गया, जिसे 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा द्वारा स्वीकृत किया गया। इसीलिए हम संविधान से संबंधित दो तिथियों को ज़्यादा महत्वपूर्ण देते हैं। एक 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, अर्थात 26 नवंबर को प्रत्येक देश में देश में प्रत्येक वर्ष संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। और 26 जनवरी 1950 जिस दिन संविधान को पूरे देश के लिए लागू किया गया। समझ में आ रहा है कि इन दो तिथियों में दो फर्क है कि एक 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा द्वारा संविधान को स्वीकार किया गया। हाँ भाई, अब ऐसा संविधान रहेगा देश का, ये कंफर्म हो गया था। उसके बाद 26 जनवरी 1950 को उस संविधान को पूरे देश में लागू किया गया। इसे हिंदी अंग्रेजी दो भाषाओं में प्रकाशित किया गया। इस पूरे कार्य में संविधान के निर्माण में दो वर्ष 11 माह और 18 दिन का समय लगा। लगभग 2500 संशोधन आए। ध्यान रखेंगे कि इसमें जनता की सहभागिता भी थी। प्रत्येक विषय को अखबारों के माध्यम से, समाचार पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से लोगों तक भेजा जाता था, लोग उसको पढ़ते थे और उनके सुझाव आमंत्रित किए जाते थे। इस प्रकार से पूरे संविधान में लगभग अलग-अलग समाज के वर्गों के द्वारा लगभग 2500 सुझाव आए, जिस पर चर्चाएँ हुई और कुछ आवश्यक संशोधन भी संविधान सभा ने किया। तो इस प्रकार से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक भारत का संविधान बनकर तैयार हो गया। भारत के संविधान की प्रस्तावना जो चार से पांच लाइन में है और वो पूरे भारत के संविधान को दिखाता है कि भारत का संविधान कैसा है। तो भारत के प्रस्तावना की शुरुआत जो होती है वो कहता है, हम भारत के लोग ध्यान देना होगा, हम भारत के लोग मतलब बिना किसी भेदभाव के हम भारत के लोग, यहाँ कहीं कोई जाति, समाज, लिंग, धर्म या अन्य किसी चीज का कोई उल्लेख नहीं हुआ है। हम भारत के लोग, भारत को एक प्रभुत्व संपन्न, अर्थात ऐसा भारत जिसकी ताकत स्वयं में निहित होगा, प्रभुत्व संपन्न भारत अपने निर्णय स्वयं लेगा, वो किसी अन्य पर निर्भर नहीं होगा। समाजवादी पंथ निरपेक्ष, अर्थात समाजवाद का नींव रखा गया। समाज के अंतर्गत किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं होगा, सभी लोगों का बराबर से विकास होगा। पंथ निरपेक्ष, सभी पंथों को मानने वाले, उनका समान सम्मान होगा। भारत किसी विशेष पंथ को नहीं मानेगा, उस सभी पंथों को सम्मान देगा। लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए, कैसा गणराज्य? लोकतंत्र, जहां जनता का शासन होगा और जनता जो है स्वयं कानून बनाती है, जनता जो है सरकारों को चुनती है, तो एक लोकतंत्र के रूप में लोकतांत्रिक गणराज्य की स्थापना के लिए उसके नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, सामाजिक न्याय प्रत्येक समाज के लोगों को बिना किसी भेदभाव के उस समान अवसर, सम्मान, प्रतिष्ठा प्रदान की जाएगी। आर्थिक, प्रत्येक व्यक्ति को अपने जीविकोपार्जन के लिए अर्थ कमाने की आज़ादी होगी। वह नियम के तहत कानूनी रूप से पैसा कमा सकता है, धन अर्जित कर सकता है, अपनी आर्थिक स्थिति को वो सुदृढ़ कर सकता है। फिर राजनीतिक न्याय, राजनीतिक न्याय अर्थात सत्ता, सत्ता कुछ लोगों तक सीमित नहीं होगी, सत्ता में उस हर व्यक्ति की भागीदारी होगी जो राजनीतिक रूप से सक्रिय रहना चाहता है। आपको ज्ञात होगा कि आज़ादी के पहले या प्राचीन व्यवस्था में देखते हैं तो सत्ता में कुछ लोग ही बैठते थे, कुछ विशेष परिवार या कुछ विशेष समाज के लोग। लेकिन आज़ादी के बाद ऐसा नहीं है। आज़ादी के बाद प्रत्येक वर्गों के लिए विशेष व्यवस्था की गई, अर्थात जो समाज में जो पिछड़े हुए तबके के लोग थे, दलित, आदिवासी, उनको अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के आरक्षण के रूप में उनके लिए सीटों का निर्धारण किया गया। तो इस प्रकार से भारत के संविधान में सामाजिक न्याय का उल्लेख किया गया। राजनीतिक न्याय, विचार अभिव्यक्ति, विचार प्रत्येक व्यक्ति के अपने अपने विचार होते हैं। आज़ादी के पहले ब्रिटिश काल में लोगों को बोलने की आज़ादी नहीं थी या अंग्रेज़ों द्वारा उतनी ही बातों को सुनी जाती थी जो अंग्रेज़ों को उचित लगता था। तो आज़ादी के बाद जो महत्वपूर्ण रहा भारत के संविधान में कि लोगों को अपने विचारों को, विचारों की अभिव्यक्ति की आज़ादी दी गई, उनको अपनी बातों को रखने के लिए पूरा अवसर दिया जाना चाहिए। फिर विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता। प्रत्येक व्यक्ति का अपना अपना अन्य के प्रति विश्वास होता है, चाहे वो धार्मिक हो, चाहे सामाजिक हो, चाहे वो राजनीतिक हो, और वो व्यक्ति अपने अपने तरीके से उस ईश्वर का, उस धर्म का उपासना करता है। सबके अपने अपने रीति रिवाज है। कोई उपवास रखता है, कोई निर्जला उपवास रखता है, कोई भोजन करता है, कुछ नहीं करता, कोई फूल चढ़ाता है, कोई अगरबत्ती, जिसको जैसा ठीक लगे। प्रत्येक धर्म में जो जैसी व्यवस्था बनाई गई है, जिसकी संस्कृति में जो बातें रखी गई है, जो कही गई है, प्रत्येक व्यक्ति को ये छूट दी गई। कहीं कोई नियंत्रण नहीं होगा इस पर कि आप अपने पूजा पद्धति, उपासना के तरीकों में कोई बदलाव करें। ये आपकी मौलिक है, इसे बनाए रखना, इसे स्वीकार करना जो है शासन और समाज का कार्य है। इस प्रकार से धर्म, विश्वास और उपासना की स्वतंत्रता भी भारत के संविधान में रखा गया। इसके बाद प्रतिष्ठा और अवसर की समानता। अगर कोई योग्य व्यक्ति है और अगर उसे कोई सम्मान मिलना चाहिए तो निष्पक्ष रूप से बिना किसी भेदभाव के उसे वो सम्मान मिलना चाहिए। अवसर, अवसर की समानता, प्रत्येक व्यक्ति को अवसर की समानता होनी चाहिए। अगर कोई गरीब बच्चा अंग्रेजी माध्यम के स्कूल में पढ़ना चाहता है तो बिल्कुल उसे मिलना चाहिए, शासन व्यवस्था करे। अगर कोई आ, बच्चा दुरुस्त गांव में है, जो पिछड़ा हुआ है, अगर वो बच्चा शहर में आके पढ़ना चाहिए तो उसको भी वो अवसर मिलना चाहिए।
इसी प्रकार से अगर वह बालक पढ़ लिख के किसी पुरस्कार का हकदार है तो उसको भी वो प्रतिष्ठा मिलनी चाहिए। समाज के अलग अलग वर्गों के लोग जो समाज और देश के लिए श्रेष्ठ कार्य कर रहे हैं, उनको भी बिना किसी भेदभाव के प्रतिष्ठा उनको होनी चाहिए, उनको सम्मान दिया जाना चाहिए। तो इस प्रकार से जो है ऐसा संविधान जो बंधुत्व बढ़ाने के लिए मतलब इस संविधान से क्या होगा कि जब ऐसा एक उच्च कोटि का संविधान निर्मित होगा, जिससे लोगों में समानता हो, बंधुत्व हो, भाईचारा हो, बिना किसी भेदभाव के उनको सारी सुविधाएँ जब मिलेगी तो उससे आपस में बंधुत्व को बढ़ावा मिलेगा, देश की अखंडता और एकता को ताकत मिलेगी। ऐसे संविधान का निर्माण करते हुए दृढ़ संकल्प होकर हम अपनी इस संविधान सभा द्वारा आज तारीख 26 नवंबर को इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं, ऐसा शपथ लेते हुए 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत के संविधान को संविधान सभा के द्वारा स्वीकार किया गया। आगे चल के इसी संविधान को 26 जनवरी 1950 को पूरे देश में लागू किया गया और इस संविधान के माध्यम से ही पूरा देश की शासन व्यवस्था संचालित होती है और संविधान ने हमको प्रत्येक क्षेत्र में एक ताकत, एक सहयोग प्रदान किया है ताकि हम लगातार आगे बढ़ सके। सभी के पास विशेष जो है अधिकार प्राप्त हैं, जिनका प्रयोग करके प्रत्येक व्यक्ति अपने जीवन को आगे बढ़ा सकता है। समानता, स्वतंत्रता और धार्मिक अनेक क्षेत्रों में हमें जो है अनेक प्रकार की स्वतंत्रताएँ प्रदान की गई है, जो लगातार हमारे विकास में सहायक होता है। संविधान की प्रस्तावना पर देश के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने कहा था, यह एक घोषणा पत्र है, सिर्फ यह प्रस्तावना नहीं है, यह एक घोषणा पत्र है, यह एक दायित्व है जो हमें एहसास दिलाता है कि कैसे हम समाज के वर्ग के प्रत्येक लोगों का विकास कर सके। यह एक व्रत की तरह है, यह एक पूजा की तरह है। ये उन तमाम स्वतंत्रता सेनानियों की अभिलाषा है जिन्होंने इस चाह में देश की आज़ादी के लिए अपनी कुर्बानी दी है। यह राष्ट्रीय आंदोलन का उद्देश्य है कि भारत का एक संविधान हो, स्वतंत्र भारत का अपना स्वयं का कानून हो। इसी प्रकार से इस संविधान के अपने मूल्य और आदर्श हैं जो सबका साथ और सबका विकास के साथ साथ सभी में समानता और सद्भावना को लेकर आगे चलता है। इसी तरह से आगे चल के भारत के इस संविधान के प्रस्तावना में 1970 में समाजवादी शब्द को जोड़ा गया। समाजवादी शब्द मतलब समाज के प्रत्येक वर्ग को बराबर का स्थान प्रदान किया जाए। समाज के लोगों में राष्ट्रीय संपदा, राष्ट्रीय संसाधन का बराबर से वितरण किया जा सके। प्रत्येक वर्ग जो है अपने आप को सुरक्षित महसूस कर सके। इन उद्देश्यों और मूल्यों के साथ भारत के प्रस्तावना में समाजवादी शब्द को जोड़ा गया। इसी प्रकार से अगर हम भारत के संविधान की प्रस्तावना में कुछ प्रमुख जो शब्द को देखते हैं तो हम पाते हैं प्रभुत्व संपन्न एक ऐसा राष्ट्र जिसका जो स्वयं संप्रभु होगा, जिस पर किसी और का नियंत्रण ना हो। आज़ादी के पहले तक हम पर ब्रिटिश सरकारों का नियंत्रण था, लेकिन आज़ादी के बाद हमारी जनता सर्वोपरि थी। हमने लोकतांत्रिक गणराज्य को स्थापना की, लोकतंत्री शासन व्यवस्था को स्वीकार किया, जिसमें सरकार नहीं बल्कि जनता अंतिम संप्रभु है। तो इस प्रकार से एक प्रभुत्व संपन्न गणराज्य की हमने नींव रखी। पंथ निरपेक्ष सभी समुदाय, सभी धर्म, सभी पंथों को मानने वाले लोकतंत्र, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय के साथ प्रतिष्ठा और अवसर की समानता की भावनाओं को बल देने वाली ऐसे संविधान को हमने बनाया। इस बना, इसे बनाने में जो है पूरी संविधान सभा ने कठिन परिश्रम किया। कई दिनों तक लंबी लंबी चर्चाएँ होती थी, जनता के सुझाव आते थे, संशोधन आते थे। दुनिया के अलग-अलग देशों के संविधानों का अध्ययन किया गया। उनमें जो अच्छी बातें थी, जो हमारे देश की परिस्थिति में स्वीकार किया जाने वाला था, उसे भी हमने स्वीकार किया। हमने भारत शासन अधिनियम 1935 के बहुत सारी बातों को स्वीकार किया। इस प्रकार से भारत का संविधान बनकर तैयार हुआ। इसीलिए भारत को संविधान को उस फूलों की माला की संज्ञा दी गई है, जिसमें अलग-अलग रंगों के फूल जो हैं माला में गुथे होते हैं और वो बड़ा सुंदर दिखता है। ऐसे ही भारत का संविधान जो है अलग-अलग देशों के संविधान से लिया गया खूबसूरत एक संविधान है, जिसमें सभी बातों का समावेश किया गया है। तो इस प्रकार से उन्नीस सौ सैंतालीस आज़ादी के बाद 1950 26 जनवरी तक इस देश ने अपने स्वयं का संविधान का निर्माण किया। एक बृहद राष्ट्र के लिए संविधान का निर्माण करना आसान नहीं था, खासकर उस परिस्थिति में जब देश का बंटवारा हो रहा हो, देश की आंतरिक स्थिति अच्छी ना हो। कश्मीर की अलग समस्या थी, गोवा की अलग समस्या थी, हैदराबाद की अलग समस्या थी, भोपाल की अलग समस्या थी, अलग-अलग रियासतें थी। उन रियासतों को जोड़ना, उन रियासतों को लोगों को एक देश एक संविधान के लिए सहमति प्रदान करना बड़ा कठिन कार्य था, लेकिन इस देश के महापुरुषों ने उस कठिन कार्य को भी सरल कर दिया और उनके अथक लगन और परिश्रम का फल है कि आज हम स्वतंत्र भारत में स्वयं के संविधान के साथ जीवन व्यतीत कर रहे हैं।